आज की जो हमारी ये खिलास है, ये कलास है NTA UGC NET समाजकार्य की, और हम सभी लोग अच्छे तरीके से जानते हैं कि समाजकार्य है, के जो है 6 बज़े से जो कलास चल रही, वो बेसिकल ही, थेोरिकल के आधार पर चल रही है, कंटेंट के आधार पे चल रही है यो ने के संबंद में आप लोगों के बताया er कि या औ और समाजकारी सिद्धान है कि बातता जिसमें से मैंने कल दो theory के बारे में बात किया था, एक बात किया था आप लोगों से सामाजिक अदिगम का सिध्धान्त, इसी को प्रतिरूप का भी सिध्धान्त कहा जाता जो Albert Bandura के द्वरा दिया गया था 1963 में और एक थियोरी में ने बताया था बार्टल MP के द्वारा सिस्टम थियोरी थी इसको सामान प्रडाली का सिधान्त भी कहा जाता है तो इसके बारे में कल हम लोगों ने चर्चा थोड़ा सा किया था आज कुछ प्रशने लिए हैं प्रशन करने के जस्ट बाद हम लोग पढ़े इरिक इरिक्षन का एक थियोरी है मनों समाजिक विकास का सिधान्त ये सोशल वर्क में भी लागो होता है तो देखिए यहां पर पहला प्रशन आपके सामने है कि अलबर्ट बैंडूरा निम्न में से किससे संबंदित है क्या समाजिक अधिगम से क्या बैवहरवादी से समाजिक खिए सं माजिक आधिगम का जो सिधान आप लोग ने बताया है सोसल लिर्निंग जो बताया है यही आपका करेpt हो जाएगा याद रखिए-गा सभी लोग काफी इंपोर्टेंट है ये पहला है द्यान डूसरा चरण है प्रतिधारण यह चरण एक्जाम में प्रेशन बनायते हैं तीसरा है आपका पुनर उत्पादन पुनर उत्पादन और चौथा आपका है अभी प्रेंडा तो यह आपको यादगा इसी को पुनर उत्पादन को ही पुना प्रस्तूति करल भी कहा जाता है और अभी प्रेंडा को केवल प्रे पूछा गया प्रशने बेवारवाद के सिध्धान्त की बात करता हूं तो जेबी वार्सन का नाम आता है संगेनात में विकास का सिध्धान्त का बात करता हूं तो जीन प्याजे का नाम आता है और विकास का मनोवेग्यानिक समाजिक सिध्धान्त की बात करता हूं तो किसका बनामाता है एरिक एरेक्षन का साबाश कितनी अच्छी बात आपने का आठ चरण इसमें सामील किये गए हैं यह बात आप ध्यान रखिएगा जीन प्याजे में चार चरण को बताया गया है बैवारवाद बैसिकली एक बाहरी अवलोकन बैवार को केंदरित करता है या इस सिध्धान पर बल देता है कि परिया वरण और बैक्ति के बैवार का आकार देने का आप कारक माना जाता है इसलिए व्यावादी सिध्धान हम पढ़ते हैं जेबी वार्सन का किस बिद्वान ने कहा था कि बालक एक कोरे कागज जैसा होता है जिस तरीके के बालक दोगे आप मुझे जैसा चाहोगे मैं वैसा बना दूँगा जेबी वार्सन बहुत बढ़िया यहां पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा इसके बारे में स्ट्रेट्वेंट भी दिया गया है आपको मैं प्रवाइट करा दूँगा यहां पर आपको मिल जाएगा आगे बात करते हैं कोशन नमबर टू के बारे में बैंडूरा से संबंदित है कोशन नमबर टू बैंडूरा के सामाजिक अवलोकन पर आधारित अधिगम का जो स्वाब हो जाएगा समाजिक अवलोकन पर आधारित अधिगम का सिध्धान्त है कि लोग बैवहार देखकर अनुकरण करकर और मौडलिंग के बैवहारों को सीखते हैं कि मानो बैवहार काफी हद तक जो है अधिग्रहित होता है तो इसमें समाजिक अवलोकन पर आधारित अधिगम का सिध्धान्त है वो तीन ऐसे सीरसक हैं उन सीरसक के तहत इसको समझाए जा सकता है एक इन्हों ने बताया था पराश है परिक पराश परिक निधारण वाद एक यह है नमबर एक, नमबर दो जो है स्वा प्रलाली नमबर तीन जो है आउलोकन सिख्छा का सिध्धान्त ये काफी इंपोर्टेंट है फिर से रिपीट करूँगा कि अलबर्ट बेंडूरा के सामाजिक आउलोकन पर आधरित अधिगम का जो सिध्धान्त है वो तीन सीर्षकों के तहत समझाया जा सकता है याद रखेगा यहाँ पर ठीक है याद रहेगा आगे बात करते हैं नेक्षट दिखी प्रतिधारण आप जानते हैं कि जानकारी को सीखने की प्रक्रिया को महत्पूर भाग की रूप में जब संग्रहित करते हैं उसी को हम प्रतिधारण कहते हैं और स्वाप प्रलाली किसको कहते हैं स्वाप प्रलाली स्वाप प्रलाली किसको कहते हैं स्वाप प्रलाली बेंडूरया ने पाया कि किसी ब्यक्ति की आत्मे प्रभाव कारिता एक प्रमुक भूमी का निभाती है कैसे लच्च, कार, यह चुनवतियों का सामना किया जा सकता है इसके बारें बताती है तो आ был प्रणाली द्परा अब पराश पर एक नियत्धार अब क्या बताती है बिचार, प्रभाव और क्रिया के बीच की साभागिता को दरसाती है लोग क्या सोचते हैं विश्वास करते हैं मैशूश करते हैं बैवहार कैसे करते हैं इन सारी चीजों के बारे में बताती है याद रखेगा सही जवाब ऑप्शन नमबर सेकेंड का रेटी जवाब हुजाए बात करेंगे नेक्स्ट कोश्चन पर हम लोग और हमारे सामने तीस अफ्शन समाजिक अधिगम कर सिद्धान तो यही होगा ना अच्छ थी ठीक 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 बोबो डॉल बिहेबियर आयज स्टडी ओफ अग्रेशन नामत प्रियोग पर निर्माल किया है यह अल्बाट बैंडूरा ने याद रखेगा इसका सही जवाब हो जाएगा option number D सास्त्रियन बंदन का सिध्धान्त पावलाओ संग्यानात्मक वेरी गुड़ अंतद्रिष्टी कोलर कोलर क्या बात है समझदार हो आपको कुश्य नुबर 4 एक बच्चा गुस्षे में एक अपने सगी साथी को संगी साथी को उसी तरह मारता है जिस तरह से उसे घर से घर पर सजा दी गई थी उधारण संचाला कनकुलन सास्त्री अवलोकन और इंतर द्रिष्टी विल्कुल अवलोकन यहां पर करेंट जवाब हो जाएगा अवलोकन अधिगम का सिध्धान्त इस पर बल दिया गया है कि सामाजिक अधिगम का सिध्धान्त किस तरीके से अगर हम बात करें निरिच्छड और प्रस्ताव को रखता है और यहां पर जो घटना घटित होती है उस घटना के आधार पर जो बिहाइवियर करता है उसके बारे में बताता है तो संग्यानात्मक और समस्या मतलब सुल्जाने के कौसल को दूसरों को देखकर और उसकी नकल करके सीखा जा सकता है नए बैवहार अनभाओं को ततकाल वातावरण में दूसरों को देखकर प्राप्ति किया जाता है अरे आप जानते भी है बकि आपको मालूम है चार चरण होते हैं अवधान बोल लिया आप एक बार बता चुका हो भी भी प्रतिधारण को अवधारला भी बोलते हैं आप अब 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 बरीक बाध बड़ी ने पुनर बलन ना कहें मोटिवेशन करें कि प्रेणा बोल दीजिए या अभी प्रेणा बोल दीजिए पुनर बलन अलग है है कि आगे बढ़ी है इंदन ये प्रेंद आवि तेखो अभी प्रेंदण जो सबस साही है लेकिन पुनर बलं जो सब्द है मेडम वो MemberOM कि प्रकार से बताता है किसी चीज को बघाब अभी के लेकिन और परेंड़ा पुनर तो बन जो है परतेश चरूप्ष भी ओता है आप पीडिए परतेश और परतेश रूप्स नहीं होता है पुनर बलन होता है यह बार बार की पिलिया होता है समाजी कदिर्म का सिद्नात निम्लेकित में से किस घटक पर बल देगा पोशर बेरी गुड यहां पर सही जवाब पोशर और आप लोग भलीभात तरीके से मालूम भी है आप लोग जानते भी हैं पोशर के बारे में है न कि वही बच्चे जो होते हैं वयश्क देखकर उसका अंकरण करके समाजिक अधिकान समाजिक ब्यवार को सीखते हैं कपड़े पहनने का तरीका हुआ किसी के बाल समारना और समाज में खुद का आच्रर दूसरों को देखने के द्वारा ही सीखा जाता है यह सारी चीजे जो बेसी कली हम देखते हैं यह इसी के अंत्रगत देखते हैं इस बात को आप ध्यान किएगा बैंडूरा ने कहा है कि दूसरों को देखकर उसकी नकल करने या करके बैवार को सीखता है यह चीज अलबट बैंडूरा ने कहा है इस चीज को आप ध्यान रखेगा बैंडूरा का प्रसिद बोगो गुडिया का प्रियोग किया था उस पर निशकर्स इस बात के समर्थन में था कि हमारा पर्यावर संस्कृति समाज आधी जैसे जो कारक हैं उनको दर्साते हैं जो एक बच्चे की विकास के लिए पोशड जो है एक अहम भोमिका निभाता है एक अहम कंपोनेंट के रूप में आता है इसलिए आपका पोशड करटी जबाब रहेगा ना कि प्रक्यति कराय की वयाश्क बैवहार को आकरामा कुरूप से देखकर ही बच्चे आकरामा होना सीख सकते हैं इस या द्रिष्टिकोर किसके दौरा माना जाता है कैटल अलपोर्ट डॉलर अन्मिलर बैंडूरा और उसकी साहयोगी बैंडूरा और उसके साहयोगी देखिए मनोविज्ञान में कई सिध्धान्त है कि वही मनोविज्ञान के विभिन स्कूलों से संबंदी जैसे संग्यानात्मक मानातववादी बैवहरवादी बहुत सारे ऐसे चीज़े देखने को मिली हैं तो मनोविज्ञान को दोरा मानो संबंदी सीखने का जो सिध्धान्त है उस पर प्रस्ताव रखते हुए वह अधिक बल दिये पहली बात इन्होंने ये बात बोली कि अधिगम आप्रतिच स्रोतों से होता है जैसे दूसरों को देखकर और सुनते हैं तो वो एक प्रकार से बेवहर करने भी लगते हैं दूस दूसरों को देखकर प्राप्त किया जा सकता है ये तीसरी बात थी तो तीनों बाते आप ध्यान रखेगा यहां पर दर्सार आया है अलबर्ट और उसके सहयोगी काफी इंपोर्टन्ट यह सवाल था आप सब्सक्राइब करें यहां पर गिद्वान का नाम आप देख रहे ह दिया है और बात करते हैं अलपोर्ट के बारे में अलपोर्ट व्यक्तित्त का अध्यन किया है किसका व्यक्तित्त का सही बात है ने अध्यन किया है और आर्वी कैटल आप जानते हैं व्यक्तित्त प्रडालियों में कामकाजी जीव को अधिक समावेशी सामाजिक सांस्क्रि संस्कृतिक अभी हो को बीच में जटिल आदान प्रदान की व्याख्था किया है मतलब आप ये कह लिजे समावेसी सामाजिक सांस्कृतिक अभी हो तिक है नोट कर लिजे सामाजिक सांस्कृतिक अभी हो के बीच को जटिल आदान प्रदान व्याख्था किया है पाकी चौथा आप जानते ही यह अलबर्ट बैंडूरा आपने सिद्धान्त के लिए जाने जाते हैं बताएए बैंडूरा आपने समय में समयाश्च के bob इमें बात काम किया और अपने समयाश्च क्या पर लिए ये इतने вопрос पुछ दूए कि इन्हों ने हाली में एक नया नाम दे दिया समाजिक संग्यानात्मक सिध्धान्त भी तो याद रखेगा और मनो लेंगिक विकास का सिध्धान्त इस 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 इसमाजिक संग्यानात्मक सिध्धान्त भी तो इसका नाम जाता है पिया जेगा ने नाइटिक में कोहल बर्ग कोहल बर्ग तो यह आप याद रखेगा थोड़ा सा किताब का नाम है इसको नोट कर लिजीगा किताब का नाम है कि आगे बढ़िए जटिलता उसके साथ पिर उस पर एक ब्याख्या किया था जो सामावेशी सामाजिक सांस्कृतिक अभी हो के बीच में जो जटिलता होती है ना उसके आदान प्रदान की व्याख्या करता है कैटल कि ठोस और तरल बुद्धी का सिद्धान किस ने दिया है कि अर्भी कैटल वैलकुल वैलकुल की करण जबाद अलबर्ट बैंडूरा ने निमने में से किस से संबंधित हैं देकि बहुत सरल सवाल पक्का चलिए सामाजी कद्यूम का सिद्धान दिया है बहुत बड़ी आए चार चरण है नाम बताएं फिर से पहला ध्यान आता है कि पातन है कि रेड़ी चरण भी आपको याद नहीं चाहिए बैवर्वादी सिद्धान अब यह थांडाइक का नाम आता देख लो भाई साथ यह देख लो कभी कभी अच्छा यह दिखो वाट्सन है यह प्याजे है यह तो फ्राइड है अधिके थॉनडाइक और आप यहां पर नाम लेना उचित नहीं होगा ठीक है बैवार्वाद का जो सिद्धान्त होगा वो जबी वाट्सन का ही नाम होगा बैवार में परिवर्तन को लेकर बात करने व नाम लेते हैं तो ठीक है बाकी सिद्धानत नाम आता है तो इस तरीके इस नाम ना ले चलिए क्रम बताए क्रम अलबर्ट बेंडूरा का नीरी चड़ अधिगम की चार परिस्तियों के आवश्यक बताए क्रम तीसरा इस्दा राइट एंसर हो जाएगा तीक है अवधान धारडा पुनरुत पाधन और अब्रेन काम आ अगया ने आप लोगों कहीं अभी बार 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 बोल रहा था मैं हम जो कोशन हमबढूए अट्यनत नि पुढ़ तापूढ पड़ सिचणद पजत्थी जिसपर बेंडूडूरा और वार्सन निबल दिया था सिखेसास्व वोल्टार्स वोल्टार्स निबल दिया था और रिचर्ड वाल्टार्स के साथ जो न एक जूनिएर लेखक थे बैंडूरा ने किसोर आक्रमक्ता पर लिखा जिसमें ब्यक्तित विकास का वर्लन करने के लिए सामाजिक शिप्छड सिध्धान्तों का उप्योड किया था तो मैं आप सबसे कहूंगा कि अलबर्ट बैंडूरा ने निरिक्छड योक्त अधिगम सामाजिक अधिगम सिद्धान्त को प्रस्ताव किया था तो मैं आप सबसे कहूंगा कि आप सभी लोग जवाब दीजियेगा और बी को दीजिएगा कि बीजदर अगे बढ़िए अब ही बस टॉपिक पे आ रहे हैं बताइए निम्न लिखित में से किसका विचार था कि परतेच अनभो से जो कुछ भी सीखा जा सकता है वह आवलोकन से भी सीखा जा सकता है मौडल सबसे प्रभावी होते हैं यदि उन्हें सम्मान योगता उच इस्ति या सकती के रूप में देखा जाता है तो इस प्रकार के ज़्यादातर मामलों में सिख्छक अत्यधिक प्रभाव साली ये मौडल हो सकता है बैंडूरा का ब्यक्तित्त का जो यहां पर बात में कर रहा था बैंडूरा का ब्यक्तित्त का जो समाजिक अधिगम का सिध्धान्त इस आधार पर आधारित है कि मानो ब्यवहार काफी हद तक हासिल किया जा सकता है और यह भी सिक्षा के सिध्धान्त बेवार के विकास और रख रखाओ के लिए परियाप्त होगा तो बैंडूरा ने अपने पूरे कैरियर में सामाजिक अधिगम पर जब इसने बहुत काम किये और अपने सामाजिक अधिगम के सिध्धान्त के लिए प्रिशिद हुए तो जदतर मामलों में सिच्छक अत्यदिक प्रभावसाली मौडल हो सकता है ऐसी बात भी कहना उचित होगा तो प्रते चनवों के माधिम से सोसल मौडलिंग की बैक्ष्या तब की जा सकती है जब किसी कारिकों सफलता पुरोग पूरा करने और अन्य लोगों के साक्षी व्यक अब बताईए जड़ा अधिगम के चार ऐसे एलिमेंट तो इंगलिस में भी आता है अटेंशन अटेंशन ध्यान यह तो गलत हो गया है कि मोटीव ओके और भी इस दा राइट एंस और भी राइट कित में से प्रतिरूपडल की मनोवज्ञानीक प्रक्रिया क्या होगी पहला ही गया प्रटी के प्रतिरूपड एग तरीका है जिसके वेवहार सीखा जाता है जब कोई ब्यक्ति दूसरे के बैवहार का आवलोकन करता है और फिर उस बैवहार का अनुकरण करता है तो वह बैवहार का प्रतिरूपर कर रहा होता है तो इसे कभी-कभी आवलोकन सिक्षा, सामाजिक सिक्षा के रोख में भी जाना जाता है तो प्रतिरूपर एक प्रकार की सीख है, जिसमें प्रतेच्छ निरदेशन की अवशकता नहीं होती है, दरसल किसी को इस बात की जानकारी ही नहीं होती है, कि कोई और उसके बेवहार के बारे में बता रहा होता है, और प्रतिरूपर एक नया बेवहार सीख सकता है, तो पहले से सीखे गए बेवहार की जो frequency होती है उसको प्रभावित कर सकता है तो सामान बेवहार की अवरित्ती तो बढ़ जाती है तो ऐसी condition पर attention, अवधारला और पुनरुत पादन की प्रक्रिया जाहिर होती है तो ये चीज ध्यान लखेगा हलाकि प्रतिरूपर की ये प्र अभी प्रेना अगर होता तो गलत नहीं था वो भी सही था है ना वो भी सही है था गलत नहीं था ठीक option नमबर यहाँ पर आपका प्रतिरूपर की पूछ लिया था प्रतिरूपर का भी ये सही जवाब देगा निमनलिकित में से कौन से अवधाला प्रसिद बोबो डॉल पर इच्छर से ली गई है अंतरद्रिष्टी आवलोकर नैतिक और वातानुकुलित है अवलोकर बेलकुल सही है अवलोकर ही आपका यहाँ पर करण जवाब हो जाएगा कि मॉडलिंग अधारित है सास्त्री पर क्रिया प्रशूत अन्बंदर पर समाजिक संग्यानात्मक प्रयासंत्रूटी पर बहुत अच्छा सवाल समाजिक संग्यानात्मक वेरी गुड़ और यही सिध्धान्त है अवलोकर का प्रति रूपल का अलबर्ट बैंडूरा का अप्शन न्बर सी सही है पता ही जरा सास्त्री अन्बंदन किस पर कुट्टे पर 1904 वेरी कुट क्रिया प्रशूत अन्बंदन भी एफ इसकीनर 1913 किस पर चुहे पर कि ट्रायल और इरर की थियोरी कव आई थी कि अधिया अधिया 1904 में आपका क्रिया प्रशूत सास्त्री अन्बंदन का सब्सक्राइब और फानी जी अजहार को थानी ट्राइब कर लीजेए कि द्यास्त्राइब कि अ कर इसंत्रे नहीं 915 कर लिए 2 15 सिप्ध्धार थिके और एक प्रयास यूंत्रुटी का सिध्धान तफेला एधिगम ये थमाना जाता पहला अधिगम ये ल फॉन डाइक का यह बुद्धी पर अधारित नहीं है बिली पर दिया था इस ने फॉन डाइक किस पर दिया था विल्ली और और बंदर पर भी किया था तो ध्यान किगा देखी एक चीज बता जाता हूं noot कर लेजिए फ्वह ठोड़ा सा यहां पर ध्यान दो जो खे तूरियां अप लर्निग तूरीं के बारे में थोड़ा सा समझे कोश्स करीड़ा है दो भागों में डिवाइट था, एक था संग्यां आत्मक सिध्धान पर, और एक था बेवहारवाद पर, जो बेवहारात्मक सिध्धान था, उसमें आता था एक जेubi वाट्सन का, जेubi वाट्सन का, और एक आता था आपका ट्राल एन एरर, और एक आता था आपका CCT, Classical Coordinating Theory पावलाव का था कुट्टे पर आधत पर इसने किया था पावलाव के रसिया के रहने वाले थे पावलाव और एक आता था चौथा ओसी टी ऑपरेंट कंडिशनिक थिवरी इसकी इंडर के दौर आये था 1915 में पुनरबलन का सिध्धान ता आप इसको कह सकते हो सफेद चुहा तोड़ा सा इसी से रिलेट करता है अंतर्रिष्टी ये सुज का सिध्धान जो 1912 में में आ편 ठीथा सुल्तान उसका नाम था कि इसको बोलता है सूज का सिध्धानत बोलते हैं और एक था सामाजिक अधिगम का सिध्धानत जो आप पढ़ी रहे हों 1963 में बोबो डॉल गुरिया पर फिलम दिखा कर किया था प्रतिछानबो प्रतिधारण और प्रतिरूपड पर अधारिक्ट था अलबर्ट बैंडूरा क था 1963 में बोबो ड्वाल पर किया था तो यह चीज़े संग्यानात्मक के इंतर के आई थी गेस्टाल्ट भी इंसाइड भी और आपका समाजी कद्गम के सिध्धान्त भी यह संग्यानात्र ना कि बैवहार पर था ठीक है याद रखेंगा यह सारे आप्शन जो दिये गए थे एक मॉडल को देखने के परिडाम स्वरुप नए बैवहार को प्राप्त करना सामिल किया गया प्रभाव डालना जो है निरुदात्मक प्रभाव और मॉडलिंग का प्रभाव कि अच्छा जाने जाती है मॉडलिंग प्रभाव का मतलब होता है नकली बैवहार से जिसमें एक मॉडल को देखने के परिदाम स्वरुप नया बैवहार प्राप्त करना सामिल होता है आप अभी योगा करेंगे तो मैं आपको देखके करूंगा तो यह मॉडलिंग हो जाएगा है की नह कि बिना निर्देश प्राप्त करके सीखने की छमता को डैस कहा जाता है सामाजी कर दीगम, अप्शन नमबर आपका 20 ही रहेगा कितने कोशन रहे गए, दो कोशन और रहे गए बैंडूरा ने सुझाव दिया था कि आत्म प्रभावकार मुल्यांकन सूचना के कितने स्रोथ पर आधारी थे इसमें चार है, अब इस चारो का नाम याद दिखिए, नमबर एक संग्यानात्मक, प्रेरक, प्रभावी, चयन संग्यानात्मक याव बिचार पैटन पर प्रभाव को संदर्वित करता है आत्म प्रभाव कारिता, चमता का मुल्यांकन और एक प्रयास करने की तयारी को प्रभावित करती है इसी को संग्यानात्मक प्रभावित करता है कि हम कब तक प्रयास करते रहेंगी प्रभावी या तनाव चिंता नियंतरड की भावना से संबंदित है चयन इसमें चुनवती पूर गतविधियों को चुनना सामिल है तो आत्में प्रभावकार मुल्यांकन सुचना के चार सुरोत पर आधारित है इसको आप द्याने कीगा सही जवाब हो जाएगा उप्शन नमर पहला चार आधार आधार अधिकम का प्रस्तावक कौन है वैंडूरा अच्छा सवाल है इसको भी आपको लोगों को ध्यान रखना होगा पावलाव सास्त्री अनुबंदन का सिध्धान कहीं है पावलाव हाई नहीं गेट्स यह गेट्स किस में आएगा विया प्रसूत का अनुबंदन का सिध्धानत में आता है और कैवलीन कैवलीन इंसाइड लर्निंग में आता है इंसाइड लर्निंग में इसका योगदान है कैवलीन का कैवलीन का इसकी नर तो किल हम गेट्स जी नाम चेंज कर दिया ना तो क्या था यह बताओ कि यह आता है आपका उसमें इंसाइड लर्निंग में यह सायोगी है अलबर्ट बेंडूरा का जैसे सायोगी थे इनके साथ भी लोग सायोगी की रूप में आते हैं कि यह दो सामाजिक होगा मैं अभी बताया था ना वाल्टर्स और बैंडूरा ने प्रस्तावित किया था मौर्दिंग प्रक्रिया दिया था तो ध्यान और धार्ला अपने रुत्पादन प्रेणा जो चीज़ा आती है यहां बेसिकली सामाजिक अधिकम साता है आप्शन न जो कहां कि अगरे बढ़ेंगे अब हम लोग पढ़ेंगे थोड़ा सा देखेंगे थी और सुषण वर्ण बारे में सिद्धांत करके हम अब कल आप लोगों से इससे पहले बताया था आज हम पढ़ेंगे थोड़ा सा मनोसामाजिक सिध्धान्त क्या क्या है इरेक्षन थियोरी जो है साइको सोशल डिवलप्मेंटल थियोरी के नाम से इसको जानी ज़ते हैं आप सभी लोग ध्यान रखेगा एक इरेक्षन एक ऐसा विद्धवान है जिसोंने मनोसामाजिक विकास का सिध्धान्त दिया और ब्यक्ति के जीवन में कुछ कार्य निर्धारित होते हैं जिन्हें वा बिभिन अवस्थाओं में पूर करने का प्रियास करता है प्रतेक अवस्था में व्यक्तिको सकारात्मक और नकारात्मक बिकल्प के बीच में संघर्सका एक विकासात्मक संकट जिसको developmental crisis बोलते हैं उसका सामना करना पड़ता है ये बात आपको मालू है अच्छे तरीकिसे मैं कुछ पॉइंट बताना चाहूंगा जिसे प्रमुख बिंदु प्रमुख बिंदु के अंतरगत हो सकता है NTA UGC NET आप लोगों से 22 सप्टमबर से 30 सप्टमबर की बीच में जो एक्जाम होने वाला है उसके अंतरगत हो सकता आप लोगों से पूछ ले कभी पूछ ले अगर आप लोगों से कि मनो समाजी विकास का सिध्धान्त में कितने चरण है तो कुल टोटल 8 चरण है पहली बात ध्यान रखेगा किस ने दिया है इरिक्षन ने दिया है याद रखेगा ये दूसरी बात अगर आप लोगों से पूछे इसी अवस्था को जीवन अवधी विकास का सिध्धान्त बोला जाता है इसी को विकास का सिध्धान्त कहा जाता है इसी को मानों के बेवहार का अध्यन किया जाता है इसमें मानों के बेवहार का अध्यन पूरा जीवन विकास के आठ चरणों से होकर ही गुजरता है ये बात इसमें कहा गया है इसी क एस आर थियोरी भी बोला जाता है इरिक्षन का मानना था कि प्रतेक अवस्था में दो बिरोधी विसेस्थाएं होती हैं ये आप ध्यान रखेंगे नेक्स्ट पॉइंट पर बात करेंगे समस्या का व्यक्ति जितनी सफलता के साथ समाधान करता है उसका उतना ही अधिक विकास होता है याद रखेगा जब समस्या का व्यक्ति जितनी सफलता के साथ समाधान करेगा उसका उतना ही अधिक विकास होगा ये बात कही गई तो ये क पूरा करने में आने वाली समस्याओं का समाधान करना आवश्यक होता है इस बात को आप सभी लोग ध्यान लखिएगा आगे बात करते हैं विकास के कुछ आठ अवस्थाएं इरेक्शन के इस तरीके से देखे विस्वास बनाम आविस्वास इसको बोला गया है सैस्वावस्था क्या बोला गया है इसको सैस्वा अवस्था बोला गया है यह यह इसकी जो आई होती है जनम से लेकर दो वर्स यानि जीरो से दो वर्स कह लीजिए दूसरी बात करते हैं हम लोग तो इसमें दूसरी वस्ता होती है स्वतंत्रता है ना तो स्वतंत्रता वर्सेज संदे संदे को हम लोग क्या बोल सकते हैं लज्जा भी बोल सकते हैं इग्जाम में पूछा जाता है यह इसी को हम लोग सर में भी बोल सकते हैं अज्म ठीक है, यह तीन सभด आ सकता है तर्बलks ये अर्ली चाइल्ड वृट होता है इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं प्रारंविक अधित्या सर समझ में आ रहा है अहां ध्यान दीजिएगा यह इसकी आयू जो होगी वह तीन से चार वर्स अगर आप एसके मंगल की बुक देखते हैं तो वहां पर आपको मिलता है दो से तीन वर्स परंत यह लिखिए तीन से चार आपको सब अच्छे सोगें बाकी एच यह जो नहीं आप ऐसे ही identify कर लेंग आप इसी को जो है आत्मबल को हम लोग पहल सकती बोल सकते हैं हाँ उपकरम बोल सकते हैं बिल्कुल पहल सकती उपकरम भी बोल सकते हैं ठीक है याद रखीगा वर्स अपराद अपराद को हम लोग बोध देखो अपराद बोध की संगया तो दी गई है यहां पर इसको हम द या तो हम दो सिता भी कह सकते हैं इसी को तीन नाम कि जो सब्ध यूजिसी यूज करता है न मैं उसको भी लिख रहा हूं आप लोगों के सामने इसको हम लोग बोलते हैं खेल की अवस्था बोल सकते हैं न आज यह चार से पांच मिलेगा हरी इसके मंगल में 5-6 मिल रहा है अभी में आप लोगों को एक चीज और बताने वाला है जानते हैं आप को क्या बताने वाला एक और चीज़ से नहीं पता अच्छा ठीक है सीगमन फ्रायट के साथ ए्रेक्शन का याद रखेगा सीगमन फ्रायट के साथ साथ में मनों सामाजिक विकास का सिध्धान मैच करत है कि क्या करता है मैच करता है अभी हम लोग उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करेंगे कि उसके कौन-कौन से ऐसे सिध्धान जो मनों समाजी विकास के सिध्धान से उससे मैच करता है सुमलित करता है अभी देखेंगे थोड़ा सा बने रही है आप अगे बढ़िए अच परिश्रम वर्सेज हीनिता की अवस्था होती है परिश्रम को हम लोग जो हे उद्धम भी बोल सकते हैं कि अगया और हीनिता को और हम बात करें तो हीनिता ही बोलए हीन भावना वही है लेकिन हीन भावना आ जाएगा ऐसा हो सकता है तो उद्धम और परिश्रम एक है और यह खेल वस्ता हो गया प्रारमिक बाल वस्ता हो गया खेल वस्ता हो गया उसके बाद आप कहा जाएगा चौता में योना पूबर्टी नाम सुना होगा मैंने आप लोगों को साथ पढ़ाय जाता है इसकूल अवस्ता भी बच्चा अभी स्कूल जा रहा है विद्ध्याला जा रहा है तो साथ से बारा साथ से बारा है कि क्लियर एक बोलते रहेगा तो साथ सात में थोड़ा थोड़ा अब देखिए यह जो चार अभी आपने बताये हैं सीग्मन फ्राइड की वी चा अर ऐसे ही अवस्ताइँ हैं सीग्मन फ्राइड की भी परेश्रम बना में इंता में यह जोगल देखिए तो पांचे में आती है बारा वर्सकी एच और पंद्रा ने बारा से पंद्रा अरे अपने आगे सब लोग कहते रहते हैं हमारा भी कभी को बारा से पंद्रा एज होती है पीडिया देख लिया करो आप लोग को मैंने दाया है ऐसी बात नहीं हमने अडेंटिफाई करने के लिए जब विकास की अवस्था पढ़ रहे थे किसोरा वस्था तो वहां पर आपको बारा से ठारा मिला था तो वहां पर मै लोग योना आरंब कहते हैं तो इसमें भी मिलेगा आपको और पांचमें स्टेज में भी आपको वहां पर मिलता है ठीक है बही किलियर है यहां दोनों में मिलेगा अरे महान भाव का बताएं आपको हमारे और अप्शन में कैसे आ गया वही यह पवर्टी यहां पे आप लो आपको एज बताना है बस 12-15 इसमें भी तीन भागों में डिवाइड किया गया उनकी एजस को बताया गया आप से मनोसामाजिक विकास के सिध्धान्त को लेका थोड़ी यह आप दूसरे टॉपिक वी तरफ चल गए तरोडाई अवस्था के तरफ चल गई आप तरोडाई कि अवस्था के तरफ ना जाएं वहां वह अलग प्रश्ण बनाएगा मैंने यहां पर सिर्फ रेलेट करवाया है पुवर्टी मैंने थोड़ा समझाया था मैंने बूला था कि एक ऐसी स्टेप है आधा आपका चार्व में 12 जो मेला यहां पर उसमें मैच करेगा प्लस तक है अब प्यूबर्टी ठीक है चलो बढ़ियां भी समझते हो तो अच्छी बाते नहीं समझते हो तो और अच्छी बाते लेकिन समझा करो आगे बढ़ते हैं कहां चलना था मैं भूल गया क्या बता रहा था आप दोगों को कर दो सिंस्ञान फ्रायड प्रायड वेसिकली जो मौकी कंवस्था गुदावस्था लेंगी गवस्था इन चारो अवस्थाओं को इससे रिलेट करता है इस चारो वस्था वास्था आप एचिस ध्यान रिखेंगें जो जनिंद्रियां अवस्था है वह लाकी 12-20 होटी है मिल जाते हैं यहां कुछ लग मिल जाते हैं तो यह इस्टैटमेंट है इरिक्षos का और वह फ्राइड का थीक है हम बात करें एक्र cannon के बारे में फाटमा देखेंगे फाटमा आई आ रहा अब के सामने पहचान पहचान को बोलते हैं हम लोग एहम पहचान वी बहांगर Gleich अयां कि यह स्था रहा है है तो तॉ ध्यान रखने वाली बात आप सब को ले यह है कि यह अवस्था भार आती है किसोरा में आती है और इसमीं आति और म्हार्स पाति डिश्टश्टरह में आती है रहत अप देखे टुअ कि घंष्ट परसंद तलिए लगाव oh एलसी कली घनिष्टता को हम लोग क्या बोल सकते हैं अंतर गता भी बोल सकते हैं अंतर गता आत्मियता भी बोल सकते हैं देखिए किसी ने बोला है बहुत बढ़ियां आत्मियता भी बोल सकते हैं घनिष्टता भी बोल सकते हैं अलगाव को हम लोग और क्या बोल सकते हैं और यह विल्गन भी भी बोल सकते हैं इसको हम centres भी बहूं तो यहां इसको हम इस पहलदा कर सोद्स जाल passenger है कि लिट है तो यहां अगर में बात कर सक मुप्राइल्लेश्ट असला करते हैं तो कि अगर तोतल नहीं पाल्ट है प्रारंबिक प्रोणावस्था ठीक है उसके बाद आप काता है उत्पादक्ता वर्सस निस्क्रियता दिए उत्पादक्ता को हम लोग स्री शरी शर्यूंदा करेटिविटी को बताता है वालग है ये जनातमक्ता उत्पादक्ता हो गया और उत्पादन सीलता भी बोल सकते हैं उत्पादन सीलता भी बोल सकते हैं वर्सेज निस्क्रियता निस्क्रियता को गति रोधक कह सकते हो निस्क्रियता को गति रोधक कह सकते हो सिर्ठा भी ब्रॉट हो कि इस त्रिता हा बेल्कुल इस त्रिता भी बन सकते हो मंदता भी कहसकते हो मंदता भी कहसे को कि ठीक है यह आता है middle adulthood मढल प्रोड़ावस्था क्या था यह बलकुल ठीक है एक लास्ट आता है आपके सामने इमांदारी वर्सिस निरासा इमांदारी को हम लोगा हम जानते क्या बोल सकते हैं अहम संपूर्ता भी बोल सकते हैं अहम संपूर्ता या समगरता भी बोल सकते हो समग्रता बल सकते हैं परिपक्कता नहीं यह परिपक्कता कर लास्ट वह बनेगा अभी बताता हूं वह क्या बनता है वह स्टेज़ बनेगा और समग्रता के बाद हम इसको आत्मे निश्था भी बल सकते हैं आत्मे निश्था भी बल सकते हैं और निरासा को अब तो निरासा ह परिपक्ता है, हतासा भी बोल सकते हैं, इस में रहाँ और होगा तो परिपक्ता भी हम सकते हैं, प्रोडा वस्ता भी बोल सकते हैं, असपस्ट हो गया है न इन अवस्थाओं में पता है कुछ संघर्ष उत्पन होते हैं थोड़ा थोड़ा सा बता देता हूं समझ लोग आप लोग क्योंकि हो सकता है अगर एक आज बनाया जाए तो आप वहां पे कर लोगे चलो अच्छा आप ही लोग बताओगे कि मैं बताओं आप लोगों को मैं ही बताता हूँ सुनो पे ठीक है सुनो देखिए बिश्वास वर्सस अबिश्वास मतलब ट्रस्ट वर्सस मिस्ट्रस बेसिकली अगर हम इसके बारे बात जब करते हैं तो इस अवस्था में सिसु बिश्वास करना सीखता है अगर हम उसका सही तरीके से ख्याल नहीं रख पाते हैं तो बच्चे के अंदर आविस्वास की भावना पैदा हो जाती है बालक मुख्य रूप से अपनी मा और अपने परिवार के प्रति विस्वास रखता है सुरक्षा की भावना का भिकास होता है तो आप यहां पे कहते हैं कि विस्वास वर्सस आविस्वास आविस्व बिष्वास बेसिकली होता क्या है कि सिसू के पालन प्यार में, बिष्वास के माहौल में होने पर उसमें बिष्वास का भाव उत्पन हुआ वो बिष्वास को रिपज़न किया और जब विश्वास का आभा हुआ तो बालक के अंदर आविश्वास का भावुद्पन हुआ यदि यहाँ विश्वास और आविश्वास के बीच का जो अंतर है उसको सही तरीके से सपलता पूरवक से उसको कर लेता है बालक तो उसके अंदर एक आसा की भावना विक्षित होती है उसी आसा की भावना को कहा जाता है developmental crisis डेबलपमेंटल क्राइसिस बोला जाता है एक बार केवल प्रेशन पूछा गया है UGC के सोशल वर्क में पूछा गया है यह प्रेशन एक बार पूछा गया था कि इस अवस्था मे सफलता पूरवक के बाद क्या चीज विक्षित होती है आसा की भावना विक्षित होती है पहली इस हवस्था में ये आप ध्यान रखेगा ये एक बार पूछा गया प्रेशन इसमें आसा होता है आसा की भावना कि है किलियर हो गया होप अब देखिए श्टनतरता संदेश देखो, देखो, पॉइंट पॉइंट समझो बस, पॉइंट पॉइंट समझोगे तो अच्छे समझ में आएगा, मैं उताता हूं, जहां सुनो, देखें, आस्था और विश्वास का भाव विक्षित होता है, प्रारंबिक बाल्ला वस्था में, आप जानते हैं, इस चीज को पकड़िये, और इसी के आधार पे सोचेंगे ता आपको सारा सवाल, यहां पर यह समझ में आएगा, और इसी प्रारंबिक बाल्ला वस्था में, सील गुड का विकास भी इसी वस्था में होता है, सुतंत रूप से वाहवाता वरण में अन्यवेश्ण करना प्रारंब कर द मतलब बच्चा सुतंत रहे, तीन चार साल का बलक है, तो जाहर सी बात सुतंत रही होगा, अपने घर के बच्चों को सोचो थोड़ा साना, रिसर्च नहीं करते रहते हैं, खिलोने तोड़ते फोड़ते रहते हैं, वही चीज़े हैं, जब माता पिता अत्यंत छोटा समझ क अगर उसे कार ये ना करने देते हैं, तो उसके अंदर सर्म आने लगती है, संदेह आने लगता है, लजजा आने लगती है, अब चार साल का बालक है, कभी कभी क्या होता है, जो राइट पैर का है, स्लीपर वो लेट वालेम पहन लेता है, लेट का राइट का लेता है, आप आप लोगों ने देखा होगा अपने घर के छोटे बच्चों को अब आप वहीं पर आप जाते हैं उससे बोलते हैं कि आप स्लीपर नहीं पहन पाओगे मैं आपको पहना हूँ भाला की बालक प्रयास करना चाहता है वो सही पहनने का लेकिन फिर आप कहते हो आप पहन नहीं पहन पाओगे तो ऐसी कंडिसन पर बालक के अंदर सर्म या लजजा सीलता या संदेह जैसे भाव जो है विक्षित हो जाते हैं तो सही धंग से निर्देशन ना हो पाने पर अब यह इसकी भोविका आप की है समझो आप सही धंग से निर्देशन ना दे पाने के खारण बा बालक सही तरीके से इस अवस्था में सफलता पूर्वा कर लेता है अक्टिविटी को तो बालक के अंदर यहां पर भय का विकास भी होता है इक्षा सक्ती का विकास होता है ठीक है याद रखेगा इसमें भय और इक्षा सक्ती इसी में सामिल की लिए है दो सम्था तीसरा द दुनिया इसे सक्रियता और पहल सक्ति दिखलाने के लिए एक तरह की चनोती प्रदान करती है इस सबस्ता में इस उम्र में बच्चों को अपने सरीर पहल कर रहा है ना क्योंकि अब इसी उम्र में बच्चों को अपने सरीर उसके बेवहार उसके खिलोने और उसके पालतू प प्रशू के बारे में ठीक है ध्यान देने को कहा जाता है यदि गैर जिम्मेदार है और उसे बार-बार व्यग्र किया जा रहा है तो उसके अंदर अपराद बोध उत्पन हो जाता है अब चहर सी बात है आप वो कोई चीज सीखना चाते हो आप उस पे बैंग डाल रहे हो एक प्रकारत बाधा उत्पन कर रहे हो उसके लिए नए-नएक कार ये स्रिजन करना सीखता है आत्म विस्वास जागरेज जिग्यासाब प्रवित्ति का इसका विकास हो रहा है इसमें दबाव देना और रोकने पर अपराध हो रहा है यहां पर अपराध तो इसलिए कहा जाता ह दबाव मत डाली उसको उसे रोके ना बालक के साब्दिक और सारीरिक डंड दिया जाता है इसी में जब आप बालक को साब्दिक रूप से सुना देते हैं कुछ सारीरिक रूप से उसे डंड भी दे देते हैं आप उसे तो उस बालक के अंदर दोसिता का भावुत्पन हो जाता है यही तो कारण है कि इस अवस्था बे कहा जाता है कि पहल सक्ती वर्सेज अपराद बोध भी टिक है? याद रखिएगा नेक्ष्ट बात करेंगे उसके बाद आता है आपका चोथे नंबर पे योना आरंब जिसको इसको लवस्था भी कहा जाता है परिश्रम बनाम हीनता होता है देखे इसमें अगर मैं बात करूँ आप लोगों से बालक नए ज्यान और कोशल का विकास करता है परिश्रम पुर्वक करता है मौलिक कारियों को बाओधिक सामाजिक कारियों में प्रविर होता है मित्र मंडली बना लेता है सौबिकृत्ती वहीं पर आत्मे विस्वास में बढ़ने लगता है दिर दिर आसफलता की अनुभोती भी कहीं इसको देखने लगती है जब इसके अंदर आसफलता की अनुभोती दिगई सफल नहीं हो पा रहा है आत्मे विस्वास में कमी आ जा रही है तो वहाँ पर उसके अंदर हिनता का भाव हो रहा है जब बालक के अंदर नए ग्यान और कोशल का विकास हो रहा है वहाँ पर समाजिक कारियों प्रवीर हो रहा है सवभी कृती मिल रही है मित्र मंडली वा रहा है तो उसमें विश्वास बढ़ रहा है तो इसलिए कहता है कि योना आरंब में इसको ली स्टेज़ में जा करना परिश्रम वर्सेस हिन्ता का भाउत्पन होता है नए जब नए अनभो के संपर्क में आता है जैसे जैसे मद्ध और अंत तक पहुँचता है तब बहुधिक कोशल ग्यान को हाशिल करने की दिसा में मोड देता है तो बाला वस्ता का अंतिम्चरड कल्पना सीलता से भरा होता है और इस आयूमे बालक के अंदर हीन भाउना अपने आपको आयोग और आसमर्थ समझने की भाउना बिक्सित होने लगती है तो यहाँ पर एक भाव उत्पन होता है यह प्रिकार से एक सफलता पूर्वक के अवस्ता में एक डेवलप्मेंटल क्राइसेज उत्पन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं सक्छमता या सामर्थता नंबर पांच की बात करेंगे अहम पहचान की होती है सुयम पहचान बनाने के लिए किशोर स्वयम पहचान बनाने के लिए किशोर को विभिन भोमिकाओं को सम्मावित करने की आवसकता होती है ऐसा ना कर पाने पर भोमिका भ्रम उत्पन हो जाता है विभिन प्रकार की जो प्रश्ण पूछे जाते हैं किस से संबंदित जीवन कहां हो जा रहा है किशोर में बहुत सारी नई भोमिकाओं वयश्क इस्तिती सामना कर रहा होता है एक ही भोमिकाओं में विभिन भागों का पता लगाते हैं तो यदि सामाजिक और सकार्य सकरात्मक ना हो पाता है तो पहचान की भ्रांति हो जाती है जिग्यासू रूप में होता है यहां पर भोमिकाओं का भांति हो जाती है उसके बहुत घंश्टता होती है अंतरगता जैनी घंश्टता बना में अलगाओ युवा ब्यक्ति जो होता है दूसरों से घंश्ट संबंद बनाने का प्रयाश करता है ऐसा करपाने पर वा सामाजिक और सम्विगात्मक दृष्टी से अलग थलग पढ़ियाता है तो दूसरों में आत्मिता संबन नस्थापित करने लगता है सवयम को खोजने लगता है सवयम को किसी वेक्ती में खोजता है यदि ऐसा ना हो पाता है तो उसके अंदर अलगाव की भावना भी उत्तन हो जाती है एकाकीपन या एकाइलापन या अलगाव या अंतरगता क्या हो सकता भी हो सकता है ठीके तो यहाँ पर यह चीज़ों होती है और इस अवस्था में जब सबफ़ता पुरुवक कर लेता है यह बेसिकली जननात्मक तावस्था भी बलेता है इसका आर्थ होता है कि अपनी अगली पीड़ी के साथ सामाजिक कल्यान के लिए सोचना जब जननात्मक चिंता उत्पन नहीं हो पाता है तो उसके अंदर इस्तिरता का खत्रा बढ़ जाता है इसलिए इसको का जाता है प्रणरान में ब्यक्ति युवा ब्यक्तियों के सहयोग देना और निर्देश देने के सक्री ढंक से भूमिका नभाता है ऐसा ना करने पर उसमें विकास गति रोध विक्षित हो जाता है भविश्यों मुकता की कमी अपने से पूरे समाज की बारे में सोचना भविष्ची की पीढ़ी पर ध्यान देना इन सारी चीजों की बारे में सोचने लगता है और एक लाश्ट वस्ता होती है और ये उत्तर प्रोड़ा वस्ता होती है परिपकता इसको बोलायता है संपूरता कह सकते हो वर्सेस निरासा या हतासा भी बहुत सकते हो जीवन की अंतिम वर्सों में व्यक्ति अपने आप से प्रश्ण पूचता है कि जीवन में उसने क्या किया और अपने से ही उत्तर ढूड़ता है वहाँ पे तो यनि उसके जीवन का कुछ महत्व है की नहीं है यदि उत्तर हा में है तो उसमें आत्मे निस्ठा का भाव उत्पन होता है यदि उत्तर नहीं में है तो उसके अंदर निरासा का भाव उत्पन होता है तो संपूरता का भाव एवन जीवन में मोल संतुष्टी बैर्तता और निरासा के अनभूती होती है यदि इस सवस्था में सफलता होता है या सफल होता है तो बुध्धी की संग्या दी जाती है इस सवस्था को ठीक है याद रखेगा विकास के मनों समाजिक सिध्धान्त जो दिया था एक एलिक्षन ने यह आपका यहां पर कंप्रेट हुआ कुल आज चरोड़ों पर इन्हों आज के लिए इतना ही रखिया आप सभी लोग कल थोड़ा सा इसके बारें प्रश्न करेंगे और फिर उसके बाद इसके किताबों को पढ़ते हुए हम आगे बढ़ जाएंगे ठीक ना नेक्ष्ट सिध्धान्त पढ़ लेंगे मनों दाहिक सिता ठीक है यह भी थियोरीज है सोचल वर्ग की थेुरीज है ठीक है यह चले हो अब है